नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से b.sc second year की केमिस्ट्री classes में। आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं अल्कोहल्स की। तो अल्कोहल्स में आज हम पढ़ने वाले हैं nomanclature, नामकरण। ठीक है, तो आज हम अल्कोहल्स का nomanclature पढ़ने वाले हैं। एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है, आपको पता होना चाहिए कि नाम किस तरीके से दिया जाता है। ठीक है, हो सकता है आप में से कुछ लोगों ने पढ़ा हुआ हो और आप बोलो कि आपको आता है, लेकिन फिर भी इसमें कुछ छोटी-छोटी बातों का आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अच्छा alcohol तो मैंने आपको बता ही दिया था, कोई भी हाइड्रोकार्बन है वहाँ से हाइड्रोजन को हटा दो और OH समूह को जोड़ दो, तो वो हमारे पास क्या होता है, alcohol होता है। क्या होता है बच्चों, alcohol होता है। अब हम आगे की बात करते हैं, ध्यान से देखना। अब हम आगे की बात करते हैं तो देखो नामकरण में होता क्या है। नामकरण किसी भी कंपाउंड का जब भी हम नाम देते हैं, nomanclature करते हैं, तो वो तीन प्रकार से कर सकते हैं। कौन-कौन से? वो तीन प्रकार से कर सकते हैं। एक तो हमारे पास होती है व्युत्पन्न पद्धति। क्या? एक तो हमारे पास होती है, सॉरी, इससे पहले एक पद्धति और होती है रूढ़ पद्धति। रूढ़ पद्धति यानी कि इसको हम बोलते हैं tribal name system, tribal system. ठीक है, एक हमारे पास होती है कौन सी, एक हमारे पास होती है व्युत्पन्न पद्धति। कौन सी? व्युत्पन्न पद्धति। ठीक है, ड्राइव्ड सिस्टम, ड्राइव्ड सिस्टम। और एक हमारे पास होती है आईयूपीएसी, आईयूपीएसी सिस्टम। ठीक है, रूढ़ पद्धति, व्युत्पन्न पद्धति और आईयूपीएसी। ठीक है, अब देखो इनमें अंतर क्या होता है। देखो रूढ़ पद्धति के हिसाब से हम किसी भी कंपाउंड का जो नाम है वो कुछ भी दे सकते हैं। किसी भी यौगिक का, किसी भी कंपाउंड का जो नाम है वो हम कुछ भी दे सकते हैं। आप कहोगे कैसे? तो देखो जब घर में नया बच्चा होता है, नया बेबी होता है, तो उसको कोई भी कुछ भी नाम दे देता है। कोई चुन्नू बोल देता है, कोई मुन्नू बोल देता है, कोई टोनू बोल देता है, कोई मोनू बोल देता है, कुछ भी अपने अपने हिसाब से बोल देता है, है ना। ऐसा थोड़ी है कि किसी ने नाम रखा है, नहीं रखा, सबका अपना अपना नाम होता है। पड़ोसी अलग दे जाते हैं, रिश्तेदार अलग दे जाते हैं, घर वाले अलग दे जाते हैं। ठीक है, तो सब अलग-अलग नाम दे जाते हैं। ठीक है, तो वो हमारे पास क्या हुई, रूढ़ पद्धति। कुछ भी नाम दे दो, जगह के हिसाब से दे दो या जैसा भी वो दिखता है उसके हिसाब से दे दो, तो उसको हम बोल रहे हैं रूढ़ पद्धति। केमिस्ट्री में भी क्या होता है कि हम नाम कैसे भी दे देते हैं, है ना। किसी वैज्ञानिक के नाम पे दे दिया, किसी जगह के नाम पे दे दिया, है ना, कोई और मेथड पे आधारित दे दिया, तो ऐसे हो सकता है। उसके बाद आती है व्युत्पन्न पद्धति, ड्राइव सिस्टम। व्युत्पन्न पद्धति का जो नाम है ना, नाम से ही पता लग रहा है व्युत्पन्न पद्धति यानी कि व्युत्पन्न होना, ड्राइव्ड होना। कोई भी चीज या कोई भी यौगिक किससे ड्राइव हुआ है तो वो नाम भी हमारे साथ आएगा। जैसे मान लीजिए हमारा सरनेम, ठीक है, जैसे कोई बच्चा पैदा हुआ है वो किसके घर में पैदा हुआ है, मान लीजिए शर्मा के घर में पैदा हुआ है, मान लीजिए चौधरीयों के घर में पैदा हुआ है, मान लीजिए यादवों के घर में पैदा हुआ है, तो जो हमारा सरनेम होता है ना, या सैनियों के घर में पैदा हुआ है, तो जो लास्ट में जो सरनेम होता है ना, उससे हम क्या हुए हैं, व्युत्पन्न हुए हैं। हमारे सरनेम से पता लगता है कि हम किस कास्ट से हैं, है ना। तो ऐसे ही हमारे पास व्युत्पन्न पद्धति से हमें पता लगता है कि जो यौगिक है वो किससे व्युत्पन्न हुआ है, वो किससे पैदा हुआ है। समझने की कोशिश कीजिएगा वो किससे पैदा हुआ है, ठीक है। और तीसरी जो पद्धति है वो है IUPAC, International Union of Pure and Applied Chemistry. जब बच्चा थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, या बड़ा क्या बचपन में ही, तो घर वाले एक ऐसा नाम रखते हैं जो कि पूरे विश्व में एक हो, ठीक है, जो उसके आधार कार्ड पर एक हो, पासपोर्ट पे एक हो, कहीं पर भी जाए तो उसे उस नाम से ही जाना जाए, ठीक है। तो ऐसे ही केमिस्ट्री में भी है। केमिस्ट्री में भी क्या करते हैं कि जो यौगिक है उनका जो नाम है, उनका एक ऐसा नाम दिया जाता है जो पूरे वर्ल्ड में, पूरे विश्व में एक जैसा हो, कहीं पर भी उसमें डिफरेंस नहीं हो, ठीक है, पूरे विश्व में दिया जाता है, है ना। तो जैसे हम पंडित जी से रखवाते हैं नाम, ऐसे ही केमिस्ट्री का पंडित कौन है, आईयूपीएसी है, International Union of Pure and Applied Chemistry. Clear है। तो अब सबसे पहले बात करते हैं हम रूढ़ पद्धति की बात करते हैं। रूढ़ पद्धति, देखो जो रूढ़ पद्धति है वहां पर, रूढ़ पद्धति है वहां पर हम क्या करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। रूढ़ पद्धति में हम अल्कोहलों को क्या बोलते हैं, एल्किल alcohol बोलते हैं, एल्किल alcohol बोलते हैं, यानी कि या ऐसे लिख सकते हैं एल्काइल alcohol, एल्काइल alcohol भी हम बोल सकते हैं। किसमें, रूढ़ पद्धति में। किसमें, रूढ़ पद्धति में, है ना। अगर हमारे पास मैथिल ग्रुप होगा तो मैथिल alcohol, अगर एथिल alcohol होगा तो एथिल alcohol, ठीक है। व्युत्पन्न पद्धति, व्युत्पन्न पद्धति में क्या होता है, जिससे व्युत्पन्न हुआ है, ठीक है। व्युत्पन्न पद्धति में हम नाम के बाद में क्या लगाते हैं, कार्बिनोल लगाते हैं। क्या लगाते हैं, कार्बिनोल। जैसे हम नाम के बाद में अपनी कास्ट लगाते हैं ना, शर्मा, जो भी है, सैनी वगैरह जो भी है। ऐसे ही हम व्युत्पन्न पद्धति में लास्ट में कार्ब, कार्बिनोल लगाते हैं, ठीक है। और आईयूपीएसी के कुछ नियम है। आईयूपीएसी के नियम के अनुसार हम क्या करते हैं, जो भी हम कार्बन लेते हैं कार्बन के नाम के लास्ट में ओल लगा देते हैं। जैसे हमारे पास एल्केन है तो देखो एल्केन में जैसे मैथेन है, प्रोपेन है, लास्ट में ई आता है ना, तो उस ई को हटाकर हम क्या लगा देते हैं, ओल लगा देते हैं। तो वो क्या हो जाएगा, एल्केनोल हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों, एल्केनोल, ठीक है, एल्केनोल हो जाएगा। तो अब हम ये तीनों पद्धति पढ़ने की जरूरत है नहीं हमको, हम सिर्फ देखेंगे रूढ़ पद्धति और आईयूपीएसी पद्धति, ये ही ज़्यादा चलती है। व्युत्पन्न पद्धति की हमें कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो अब देखो मैं सीधा नामकरण कर रहा हूँ, यहाँ पे nomanclature कर रहा हूँ, तो आपको पता होना चाहिए nomanclature किस तरीके से किया जाता है। तो ध्यान से देखना, ये हमारे पास क्या है, C S three O H, ठीक है। अब एक तो इसका नाम लिखना है रूढ़ पद्धति वाला, ठीक है, साथ साथ हम आईयूपीएसी भी चलते हैं, आईयूपैक नेम, ठीक है, आईयूपैक नाम भी हम देख लेते हैं। अब देखो रूढ़ पद्धति में होता क्या है, जरा ध्यान से देखते हैं हम। रूढ़ पद्धति में क्लियरली मैं बोलता हूँ, रूढ़ पद्धति में होता क्या है, ये हमारे पास क्या है, एक कार्बन, ठीक है, एक कार्बन। ये समूह क्या होता है हमारे पास, मैथिल या मिथाइल, और इसको पूरे को पूरे हम क्या लिख देते हैं, alcohol, ठीक है। मैंने क्या बताया था, रूढ़ पद्धति में जो alcohol है उनको हम क्या बोलते हैं, एल्किल alcohol बोलते हैं, एल्काइल alcohol बोलते हैं। यहाँ पे एक कार्बन है तो इसको हमने क्या बोल दिया, मैथिल alcohol बोल दिया। क्या बोल दिया बच्चा, मैथिल alcohol बोल दिया, ठीक है। अब इसका आईयूपीएसी नाम, आईयूपीएसी एक कार्बन है तो इसको हम क्या लिखेंगे, मैथ, मैथेन में से ई हटा देंगे, है ना, और लगा देंगे ओल, तो ये हमारे पास क्या नाम हो जाएगा, मैथनॉल, ठीक है, मैथनॉल, ठीक है, मैथेनॉल, ठीक है, मैथेनॉल। अब सही है। अब हमारे पास और कंपाउंड देखते हैं हम, जैसे हमारे पास है C S three C H two O H, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे, देखो दो कार्बन है तो क्या बोलेंगे हम इसको, एथिल alcohol. क्या बोलते हैं बच्चों, एथिल alcohol.
ठीक है, एथिल alcohol. या आईयूपीएसी में इसको क्या लिखेंगे हम, दो कार्बन हैं तो दो कार्बन को हम क्या लिखते हैं, एथेन। ठीक है, एथेन में से लास्ट में ई हट जाएगा और ई हटकर ओ एल लगा दिया जाएगा। ठीक है, तो केमिस्ट्री में एक बात याद रखना बच्चों कि alcohol का जब नाम लिखेंगे, आईयूपैक नाम लिखेंगे, तो लास्ट में सिर्फ ओ एल लगेगा, alcohol का ओ एल लगेगा। रूढ़ पद्धति में तो पूरा का पूरा alcohol लिख दिया, लेकिन यहाँ आईयूपीएसी में केवल ओ एल, ओल। ठीक है, तो एथेनॉल हो गया, ओ एथेनॉल, ठीक है, ऐसे ही हमारे पास है C S three, C S two, C S two O H. अब यहाँ जरा ध्यान से देखिएगा, यहाँ हमारे पास क्या है, तीन कार्बन आ चुके हैं। यहाँ क्या आ चुके हैं, तीन कार्बन आ चुके हैं। तो तीन कार्बन जब भी आएंगे तो इसको बोलते तो हम क्या है, प्रोपिल alcohol या प्रोपाइल alcohol, प्रोपाइल alcohol. देखो ये जो प्रोपाइल alcohol है वो एक लंबी चैन के रूप में है। किसके रूप में है, लंबी चैन के रूप में है। और लंबी चैन के रूप में जब भी हमारे पास alcohol आता है तो हम यहाँ पे लगाएंगे एन। क्या लगाएंगे, एन लगाएंगे। क्लियर है? ठीक है, एक बात याद रखना, रूढ़ पद्धति में हम कभी भी कार्बन श्रृंखला को नंबर नहीं देते हैं, कार्बन की चैन को नंबर नहीं देते हैं। केवल जो नंबर देने का सिस्टम होता है वो आईयूपीएसी में ही होता है। अब देखो OH यहाँ जुड़ा हुआ है और हो सकता था OH यहाँ पे भी जुड़ा हुआ हो, ठीक है, तो दोनों पॉसिबिलिटी हो सकती थी। तो हमको नाम के अंदर पता होना चाहिए कि यहाँ पे कहाँ पर OH जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पे कितने पे जुड़ा हुआ है, नंबर दीजिए वन टू थ्री। यहाँ कितने पे जुड़ा हुआ है, एक नंबर पे जुड़ा हुआ है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, प्रोपेन वन ओल, है ना, प्रोपेन वन ओल। ठीक है, अगर देखो हमारे पास ऐसा हो, ये कार्बन हो, इससे OH जुड़ा हुआ है, इससे सी एच थ्री एक इस तरीके से जुड़ा हुआ है, एक सी एच थ्री इस तरीके से जुड़ा हुआ है और एक H। ठीक है, यानी कि एक कार्बन से दो समान समूह जुड़े हुए हैं, एक कार्बन से दो समान समूह जुड़े हुए हैं, सेम ग्रुप जुड़े हुए हैं, तो अब देखो इसको नाम कैसे देते हैं। एन तो हमारे पास एक चैन के रूप में है, एक सिर्फ लंबी श्रृंखला के रूप के लिए आता है, लेकिन अब यहाँ पे एन नहीं आएगा। अब देखो यहाँ कार्बन से दो समान समूह जुड़े हुए हैं, सी एस थ्री और सी एस थ्री, ठीक है। जब हमारे पास दो समान समूह जुड़े हुए हों, जब देखो ये दो समान समूह हमारे पास जुड़े हुए हों, तो इसके लिए हम लगाते हैं आइसो, ठीक है। इसके लिए हम क्या लगाते हैं, आइसो, ठीक है। और आइसो, और कितने कार्बन हो गए, एक दो तीन, आइसो प्रोपिल alcohol, क्या, आइसोप्रोपिल alcohol, ठीक है, आइसोप्रोपिल alcohol. और यहां अगर इसका हम नाम लिखें तो यहां पर नाम क्या होगा, आ, यहां पर क्या नाम होगा इसका बच्चों, यहां पे हमको कार्बन चैन को नंबर देना है, ठीक है, कार्बन चैन को नंबर देना है, तो हम इस तरीके से दे सकते हैं, वन टू थ्री, इस तरीके से नंबर दे सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, प्रोपेन टू ओल। हो सकता है इसको लिखा हुआ हो टू प्रोपेनोल, ऐसे भी लिखा हो सकता है टू प्रोपेनोल, तो वो भी सही है, ठीक है। और हम ऐसे भी लिख सकते हैं, कैसे भी लिख सकते हैं, दोनों तरीके हमारे पास क्या है, सही है। अब अगर हमारे पास हो, देखते जाना example, C S three, C S two, C S two, C S two, O H, लंबी श्रृंखला के रूप में है, चैन के रूप में है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, N butyl alcohol, N butyl alcohol बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, एन ब्यूटिल alcohol. वैसे इसका नाम क्या होगा, एक नंबर पे ओ एच जुड़ा हुआ है तो इसका नाम हम क्या देंगे, meth eth prop but, butane two ol. Clear है, क्या नाम देंगे, ब्यूटेन टू ओल, यानी कि ब्यूटेनॉल। इस तरीके से हम नाम दे सकते हैं। अगर हमारे पास कुछ इस तरीके से हो, C S three C, C S three H, C S two O H, ठीक है, तब इसका नाम क्या होगा, तब इसका नाम यहाँ पे देखिए कि हमारे पास क्या है, एक नंबर पे जुड़ा हुआ है ओ एच, चलो वो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो मैथिल समूह है वो यहाँ जुड़ा हुआ है। तो सबसे पहले तो नंबरिंग देंगे हम एक दो तीन, तो यहाँ पे नंबरिंग दे दी हमने आ, किसके लिए? आईयूपीएसी नाम के लिए। पहले हम आईयूपीएसी नाम देख रहे हैं, तो यहाँ पे दो नंबर पे क्या जुड़ा हुआ है? मैथिल जुड़ा हुआ है, तो हम लिखेंगे इसको टू मिथाइल, ठीक है। दो नंबर पे मैथिल जुड़ा हुआ है तो टू मिथाइल, और उसके बाद तीन कार्बन है, ठीक है, तो ये तीन कार्बन क्या हो जाएगा? प्रोपेनॉल, टू मिथाइल प्रोपेनॉल या प्रोपेन वन ओल। अच्छा, अब इसके आ, अगर रोड पद्धति वाले नाम को देखा जाए तो रोड पद्धति में क्या होता है? रोड पद्धति में हम इसको लिखते हैं आइसो, ठीक है, क्या लिखते हैं? आइसो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? आइसो, और चार कार्बन है तो क्या हो जाएगा? आइसो ब्यूटिल alcohol, ठीक है। ये तो नाम है, नामकरण है, जितने लिखो उतने ही कम है, कितने भी नाम लिखे जा सकते हैं। अगर आपको किसी नाम में प्रॉब्लम आ रही है तो आप पूछ सकते हो, नहीं तो सारे के सारे नाम ऐसे ही लिखे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आने चाहिए, सारे तरीके के नाम हमने बता दिए हैं। तो आज की क्लास नामकरण के नाम, तो आज के लिए बस इतना ही, बाकी काम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद, नमस्कार, बाय बाय।